है। सेकंड केस में एक K. Sreeram 25 years जो एक Free-lancer है, उसने ट्राई एंड एरर थोड़ा इधर उधर से ओपन सोर्स से इंफॉर्मेशन कलेक्ट करके खुद से एक ड्रग को बनाना सीख लिया। वो ड्रग का नाम है टीएमटी। उसको actually it's a chemically process drug, dimethyl tryptamine बोलते हैं, नॉर्मल बोलचाल की भाषा में उसको चांगा बोलते हैं। तो ये बहुत ही पोटेंट ड्रग है। अगर एक बार इसका सेवन किया जाए तो उसके बाद में आधे घंटे तक बड़ा स्ट्रॉन्ग हेलुसिनेशन रहता है। और जरा इसका जो कंज्यूम करते हैं वो इसका एक ये पर्टिकुलर इक्विपमेंट है, यहाँ पे इस एंड पे ड्रग लगा के एक दूसरा इंसान उसमें यहाँ से फूंक मारता है तो सीधे आ, उसकी नोस्ट्रिल के ज़रिए उसके सिस्टम में चली जाती है। तो इसका इस्तेमाल किया जाता था इसके लिए। और ये भी एक दूसरा इक्विपमेंट है, इसे आप, आप दिखा दीजिए। और ये जो है ये इतनी पोटेंट ड्रग इसने तैयार की कि एक ग्राम ड्रग तकरीबन 20 लोग उसमें कंज्यूम कर सकते हैं and they will be very very strongly affected by its influence. तो ये इसमें इसने ट्रायल एंड एरर करके कुछ केमिकल शॉप में जाके कोई पर्टिकुलर केमिकल्स को लिस्ट आउट किया, उसको मंगाता था, कुछ ओपन सोर्स से मेडिकल स्टोर से दवाइयाँ लेता था, कुछ कंस्टिट्यूएंट इसके अमेजन से भी मंगाता था, लेवेंडर सिंपल टाइप के कंस्टिट्यूएंट, उसको एक केमिकल प्रोसेस के द्वारा इसने रेक्टिफाई करके प्रोसेस करके और रिफाइनमेंट करके उसका ये ड्रग तैयार किया। And he became expert in in processing this drug. और जब उसने अपने कुछ लोगों को uh, उसको पहले शुरू शुरू में कम लोगों को बेचा तो इसके हिसाब से बहुत अच्छी फीडबैक आई। तो उसके बाद से इसका मार्केट एक्सपेंड होता गया, एक जो कंज्यूमर था वो भी पकड़ा गया। ये बहुत, मैं कहूँगा कि इस तरीके के लोग हैं समाज के लिए बहुत डेंजरस हैं। इतना कमिटमेंट जो इसने इसमें दिखाया कि देखिए कितना ट्रायल एंड एरर करने के बाद में एक ड्रग डेवलप किया और उसको उसके बाद से कंटिन्यूसली उस नेटवर्क का ये विस्तार कर रहा था। तो इमीडिएटली ऐसे लोगों पर रोक लगाना ज़रूरी है। तो मैं मीडिया के माध्यम से Hyderabad के सभी शहरियों से, सीपी साहब की तरफ से अपील करूंगा कि ये ड्रग का जो इफेक्ट होता है, ये अभी हम इसके बाद के वीडियो में देखेंगे, बहुत ही घातक और बहुत ही भयानक होता है। ये एक वन वे स्ट्रीट है जहाँ पे कोई रिटर्न नहीं होता। तो पीयर प्रेशर हो या सिर्फ एक बार ना टेस्ट करें ना टेस्ट करें, मेरी आप सब लोगों से अपील है। बल्कि इस मामले में जो भी कोई इंफॉर्मेशन हो इमीडिएटली पुलिस को इत्तला करें। आपके ये एक्शन करने से कितनी ज़्यादा जिंदगियां और फैमिली सेव हो सकती हैं। धन्यवाद। अब मैं रिक्वेस्ट करूंगा।